देखिए, नमक जो आपके घर का है उसके अंदर आपके संस्कार हैं। इसीलिए पहले जमाने में लोग ज़्यादातर घरों में नमक नहीं खाते थे, या बाहर से कोई व्यक्ति अगर आते भी थे पूजा वगैरह कराने के लिए तो वो अपना खाना खुद बनाते थे, वो भी मीठा, नमक नहीं खाते थे, क्योंकि नमक के अंदर व्यक्ति के परिवार के संस्कार होते हैं। अगर किसी नकारात्मक व्यक्ति का नमक खाते हैं, उसका नमकीन खाना खाते हैं, तो आप नकारात्मक ऊर्जा का शिकार हो सकते हैं, आप बीमार हो सकते हैं, आप मुश्किल में आ सकते हैं। जिस व्यक्ति के साथ आपके संबंध अच्छे हों, जिसको प्रेम करते हों, जिसके बारे में अच्छी भावनाएं रखते हों, उसी का नमक खाना आपके लिए बेहतर होगा, जिसके साथ आपके संबंध बहुत अच्छे हों।